नमस्कार, जय हिंद। सभी साथियों का Kaushik G.S Academy पर स्वागत है। बिहार पुलिस के प्रीवियस ईयर परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों पर आधारित आपके लिए टॉप 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। आपको बता दें कि आपके एग्जाम में सभी प्रश्न इसी सीरीज से देखने को मिलेगा, तो अगर आप अभी तक हमारे चैनल Kaushik G.S Academy पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, बच्चों में पिट्यूटरी ग्रंथि से अत्यधिक स्राव का परिणाम क्या होता है? तो आपका ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, बढ़ी हुई ऊंचाई। बच्चों में पिट्यूटरी ग्रंथि से अत्यधिक स्राव होने पर क्या होता है? ऊंचाई अधिक बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला प्रश्न है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अपने अधिवेशन में पहली बार विभाजित हुई थी। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किस अधिवेशन में पहली बार विभाजित हुई थी? तो ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस आंदोलन के साथ करो या मरो का नारा जुड़ा हुआ है? तो आप सभी को पता होना चाहिए, ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा, भारत छोड़ो आंदोलन के साथ करो या मरो का नारा जुड़ा हुआ है। यह नारा किसने दिया था? तो यह नारा महात्मा गांधी ने दिया था। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किस वर्ष की थी? तो सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा 1939 ईस्वी में की थी। कब की थी? 1939 ईस्वी में। सभी क्वेश्चन वीवीआई और सिलेक्टेड है, तो आप इसे पूरी तरह से याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, 1828 में स्थापित ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो 1828 में स्थापित ब्रह्म समाज के संस्थापक थे राजा राम मोहन राय। ऑप्शन नंबर 4 राइट हो जाएगा, राजा राम मोहन राय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जालियांवाला बाग त्रासदी कब हुई थी? तो जालियांवाला बाग त्रासदी 13 अप्रैल 1919 को हुई थी। कब हुई थी? 13 अप्रैल 1919 को, याद रखिएगा। सभी क्वेश्चन बार बार रिपीट होने वाले प्रश्न है। नेक्स्ट, भारत का अंतिम ब्रिटिश वायसराय कौन था? तो भारत का अंतिम ब्रिटिश वायसराय था Lord Mountbatten. Option number C right हो जाएगा, sorry option number D right हो जाएगा। यहाँ पे क्या हो जाएगा? लॉर्ड माउंटबेटन। भारत का अंतिम वायसराय कौन था? ब्रिटिश वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन था। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख है? तो आपको बता दें कि भारतीय संविधान में कुल 11 मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख है। कितने? 11। मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिया गया है? तो ये रूस के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बलवंत राय मेहता समिति ने किस प्रकार की पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश की थी? तो ये बलवंत राय मेहता समिति ने थ्री टियर पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश की थी। कितना? थ्री टियर, जो अभी हमारे गांव में चल रहा है थ्री टियर वाला, वही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान ने किस अनुच्छेद में अवशिष्ट शक्तियाँ निहित की है? तो संविधान के अनुच्छेद 248 में अवशिष्ट शक्तियाँ को क्या किया गया है? निहित किया गया है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन भी है, ध्यान रखिएगा, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग में मौलिक कर्तव्यों का उल्लेख है? तो मौलिक कर्तव्य भाग चार के क में है। किसमें है? भाग चार के क में। बार बार यह प्रश्न पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर एग्जाम में, तो ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत के प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलाता है? ये प्रश्न आप सभी को पता होना चाहिए, बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो भारत के प्रधानमंत्री को शपथ दिलाते हैं भारत के राष्ट्रपति। कौन दिलाते हैं? ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, भारत के राष्ट्रपति। अगला क्वेश्चन है कि पृथ्वी की तुलना में चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल है। तो पृथ्वी की तुलना में चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल वन बाई सिक्स गुना होता है। कितना होता है? वन बाई सिक्स गुना, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि डोंगरी मुख्य रूप से किस राज्य में बोली जाती है? तो डोंगरी मुख्य रूप से जम्मू कश्मीर में बोली जाती है। कहाँ पे? जम्मू कश्मीर राज्य में डोंगरी मुख्य रूप से बोली जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी के वायुमंडल की किस परत में ओजोन परत है? तो आप सभी को पता होना चाहिए पृथ्वी के वायुमंडल के समताप मंडल में क्या है? ओजोन परत है। किस मंडल में? समताप मंडल में ओजोन परत स्थित है, जो हमें हमारी पराबैंगनी किरणों से क्या करती है? रक्षा करती है। सूर्य से निकलने वाली पराबैंगनी किरणों से हमारी रक्षा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पृथ्वी के कोर को किस रूप में जाना जाता है? तो पृथ्वी के कोर को बैरी एस्फीयर के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा क्या? बैरी एस्फीयर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए आप यहाँ पे कि कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती है? तो गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी ये सभी नदी डेल्टा बनाती है, लेकिन आपको बता दें कि ताप्ती नदी डेल्टा नहीं बनाती है, नहीं बनाती है, ध्यान रखिएगा। भारत का झीलों का जिला किसे कहा जाता है? तो झीलों का जिला उसी को कहा जाएगा जहाँ पे सबसे ज़्यादा झील होगा, तो ये कहा जाता है नैनीताल को। किसे कहा जाता है? नैनीताल, जो उत्तराखंड राज्य में है, उसे झीलों का जिला कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि सौर मंडल के बाहर सबसे चमकीले तारे सीरियस को डैश भी कहा जाता है। तो सीरियस को डॉग स्टार भी कहा जाता है। आप सभी को पता होगा सीरियस को क्या कहा जाता है? डॉग स्टार भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए आप यहाँ पे कि माजुली दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो माजुली असम राज्य में स्थित है। किस राज्य में? असम राज्य में स्थित है, ध्यान रखिएगा। किस राज्य में? असम राज्य में स्थित है। प्रश्न निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीय वर्षा का प्रमुख कारण है? तो आपको बता दें कि अम्लीय वर्षा का प्रमुख कारण है nitrogen dioxide. Option number C right हो जाएगा, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है कि भारत के किस राज्य में वन का सबसे बड़ा आवरण क्षेत्र है? तो भारत में जो सबसे बड़ा वन का आवरण क्षेत्र है वो मध्य प्रदेश है। कौन सा राज्य है? मध्य प्रदेश है। नेक्स्ट, अगला, अगला क्वेश्चन है हरित क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? तो आपको बता दें कि हरित क्रांति का जनक एन ई बोरलॉग को कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर आपका सी राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि द्वाब शब्द का अर्थ क्या है। तो द्वाब शब्द का अर्थ है दो नदियों के बीच की भूमि। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। दो नदियों के बीच की भूमि को क्या कहा जाता है? द्वाब कहा जाता है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा, एन एच क्या फोर्टी फोर है। एन एच फोर्टी फोर भारत का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो आपको बता दें कि भारत का सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है। और सबसे छोटा लक्षद्वीप है। क्या है? सबसे छोटा लक्षद्वीप है। अगला क्वेश्चन है कि चूना पत्थर का रासायनिक नाम क्या है? तो चूना पत्थर का आपका यहाँ पे रासायनिक नाम हो जाएगा calcium carbonate. Option number A right हो जाएगा, calcium carbonate. Next next question है कि अम्ल और क्षार के बीच होने वाली अभिक्रिया को क्या कहते हैं? तो अम्ल और क्षार के बीच होने वाली अभिक्रिया को उदासीनीकरण कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, क्या कहते हैं? उदासीनीकरण कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे कि शुष्क बर्फ क्या है? तो ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को शुष्क बर्फ कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। अगला क्वेश्चन देख लीजिए आपकी दूध के पीएच की प्रकृति क्या होती है? तो दूध की पीएच की प्रकृति थोड़ी सी अम्लीय होती है। ध्यान रखिएगा, थोड़ी सी अम्लीय होती है क्योंकि यहाँ पे दूध का पीएच मान कितना होता है? 6.5 से लेकर 6.7 के बीच में होता है, तो थोड़ी सी ये क्या होता है? अम्लीय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बर्फ़ का गलनांक कितना केल्विन होता है? तो बर्फ़ का गलनांक दो सौ तिहत्तर दशमलव सोलह केल्विन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि जल का पीएच मान होता है, तो जल का पीएच मान बिल्कुल सेवन होता है। शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है? सेवन होता है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि गहरे समुद्र में गोताखोरों द्वारा श्वसन के लिए कौन सी गैस ऑक्सीजन के साथ मिश्रित की जाती है? तो ऑक्सीजन के साथ हीलियम गैस को क्या की जाती है? मिश्रित की जाती है। किस गैस को? हीलियम गैस को मिश्रित की जाती है। अगला है भारी जल का रासायनिक सूत्र क्या है? तो भारी जल को ड्यूटेरियम ऑक्साइड कहा जाता है, यानी भारी जल का रासायनिक सूत्र। यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, डी टू ओ। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है कि परमाणु नाभिक की खोज किसके द्वारा की गई थी? तो परमाणु की नाभिक की खोज यहाँ पे रदरफोर्ड के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? Rutherford. Option number A right हो जाएगा, रदरफोर्ड के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि पृथ्वी की आयु मापने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का उपयोग किया जाता है? तो पृथ्वी की आयु मापने के लिए यूरेनियम विधि का प्रयोग किया जाता है। किसका? यूरेनियम विधि का। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता है? तो कैल्शियम के अवशोषण में जो मदद करने वाला विटामिन है वो आपका कौन सा है?
ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, विटामिन डी कैल्शियम के अवशोषण में क्या करता है? मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए कि मृदा के अध्ययन से संबंधित विज्ञान क्या कहलाता है? तो मृदा से, मृदा के अध्ययन से संबंधित विज्ञान को क्या कहते हैं? पेडोलॉजी कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, पेडोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि दालें निम्नलिखित में से किसका समृद्ध स्रोत है? तो दाल प्रोटीन का समृद्ध स्रोत है। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, प्रोटीन। अगला क्वेश्चन है कि कवक के अध्ययन को किस नाम से भी जाना जाता है? कवक के अध्ययन को किस नाम से? माइकोलॉजी के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? कवक के अध्ययन को mycology. Option number C right हो जाएगा, माइकोलॉजी के अध्ययन के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि त्वचा की सबसे बाहरी परत, इसे एपिडर्मिस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? एपिडर्मिस। ध्यान रखिएगा त्वचा के सबसे बाहरी परत को। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विषाणु जनित रोग है? तो विषाणु जनित यहाँ पे पोलियो है, बाकी सारे रोग जीवाणु जनित है। किससे? जीवाणु जनित है, ध्यान में रखिएगा। रक्त समूह की खोज की थी, तो रक्त समूह की खोज किसने किया था? तो ये किया था लैंडस्टीनर ने। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, किसने? लैंडस्टीनर ने। अगला क्वेश्चन है कि एक वयस्क मानव का सामान्य रक्तचाप कितना होता है? तो कितना होता है आप सभी को पता है, एक सौ बीस बाई एट्टी मिमी एच जी होता है। नेक्स्ट, रेड डाटा बुक खाता प्रदान करता है। तो रेड डाटा बुक में आपको बता दें कि लुप्त प्राय पौधे और जानवर दर्ज होते हैं। क्या? लुप्त प्राय पौधे और जानवर। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, गठिया शरीर के जोड़ों में निम्नलिखित में से किसके जमाव के कारण होता है? तो गठिया जो होता है वो आपको बताते हैं कि यूरिक एसिड के जमाव के कारण होता है। ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा, किसके जमाव के कारण? यूरिक एसिड के कारण गठिया। और नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है कि कैंसर का पता लगाने में प्रयुक्त होने वाले रेडियो समस्थानिक हैं। तो कैंसर का पता लगाने के लिए उपयोग होता है किसका? कोबाल्ट 60 का। ऑप्शन नंबर ए राइट हो जाएगा, कोबाल्ट 60। नेक्स्ट, वाहन में मीटर जो वाहन तय की गई दूरी की गणना करता है वो कहलाता है। तो जो मीटर, जो वाहन में जो मीटर जो तय की गई दूरी की गणना करता है, जो मीटर लगा हुआ होता है, उसे कहते हैं क्या? ऑडोमीटर। क्या कहा जाता है उसे? उसे कहा जाता है ऑडोमीटर। अगला क्वेश्चन है, दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? तो दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? यहाँ पे पास्कल होता है। ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा, क्या? पास्कल। दाब का एसआई मात्रक क्या होता है? पास्कल होता है, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट, अगला है वाहनों के पार्श्व दर्पण किस प्रकार के दर्पण होते हैं? तो वाहनों का जो पार्श्व दर्पण होता है आपको बता दें कि अवतल दर्पण होता है। किस प्रकार का दर्पण होता है? अवतल दर्पण लगा हुआ होता है। और आज का लास्ट क्वेश्चन है, इसका जवाब आपको कमेंट में देना है। नेक्स्ट क्लास में हम देंगे इसका जवाब कि यदि किसी वस्तु का भार 60 किलोग्राम है, चंद्रमा पर उसका भार कितना होगा? ऑप्शन है 60 न्यूटन, 600 न्यूटन, 100 न्यूटन और 10 न्यूटन। तो चलिए इसी क्वेश्चन के साथ आज का क्लास समाप्त करते हैं। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो और हमारी मेहनत अच्छा लगा हो आपके लिए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।